नमस्ते, एस्ट्रो Remedy जंक्शन में आपका स्वागत है। This doctor Amit Harshad Mehta. आज का जो विषय है दैट इज़ PROSPERITY. PROSPERITY का हिंदी में सिंपल सा अनुवाद अगर किया जाए तो तरक्की, सफलता, ये सब शब्द जो है ये आप PROSPERITY को मान सकते हैं। तो PROSPERITY जो है वो सबके लाइफ में नहीं आती है। भले वो हार्डवर्क करे, स्मार्ट वर्क करे, पर अगर आप जो ये है लक फैक्टर जीवन में, अगर लक फैक्टर नहीं है तो आदमी प्रॉस्पर नहीं कर पाता है। प्रॉस्पर करना मतलब जीवन की जो सीढ़ियाँ है उस पे हर मुकाम पे धीरे धीरे, भले धीरे धीरे पर उन्नति करते जाना, उसको हम प्रॉस्परस लाइफ बोलते हैं। पर आज बहुत लोगों को मैं देखता हूँ पूरे जीवन मेहनत करते रहते हैं पर लाइफ में प्रॉस्पर नहीं हो पाते हैं। जहाँ पे स्टार्ट किया था वहीं पे स्टेगनेंट होके रह गए लाइफ में। तो प्रॉस्पर क्यों नहीं होता है? क्योंकि उनके लाइफ में जो लक फैक्टर है, किस्मत की जो रेखा है, वो नहीं होती है। तो किस्मत की रेखा चमकाने के लिए बहुत ही सिंपल आज मैं REMEDY आपको बता रहा हूँ जो मेरे गुरुजी ने मुझे दी थी, और गुरु के माध्यम से जो REMEDY आई हुई रहती है वो आपको पता है, कभी असफलता का मुंह नहीं देखेगी वो। ये REMEDY मैंने ऑलरेडी बहुत जन को दी है पहले भी, और आज आप सबको भी दे रहा हूँ क्योंकि DIWALI का पर्व भी आ रहा है। और ये REMEDY जो है कहीं ना कहीं KUBER से लिंक्ड है। जो लॉर्ड KUBER बोले जाते हैं या फिर KUBER जी जो बोले जाते हैं उससे कनेक्टेड है। बिकॉज यहाँ पे पानी जो है, वाटर, लेक या फिर पॉन्ड या फिर रिवर, पर KUBER जी का जो वास बताया गया है दैट इज़ पॉन्ड या फिर लेक, उसमें ही KUBER जी का वास होता है। इसके लिए वास्तु में भी आप अगर देखेंगे तो वास्तुशास्त्री जो कोई भी है वो आपको बोलेंगे नॉर्थ दिशा में पॉन्ड होना या फिर लेक होना या फिर फ्लोइंग वाटर होना बहुत ही अच्छा माना जाता है। मैं भी बाय प्रोफेशन सिविल इंजीनियर हूँ, तो वास्तु एक, वास्तु इज़ माय बेसिक.
तो KUBER जी जो है नॉर्थ दिशा के अधिपति माने जाते हैं। वास्तु पुरुष मंडल में दस दिक्पाल जो है उसमें से KUBER जी को एक दिक्पाल बताया जाते हैं। और KUBER जी का जो वास है that is in the lake pond, मतलब पानी के अंदर है। तो आपको एक ड्राइंग पेज लेना है सबसे पहले, उस पे राम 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 करके आपको छोटे छोटे अक्षरों में, एकदम बारीक अक्षरों में राम राम करके लिखना है 108 बार। बाद में उसको प्रॉपरली काट लीजिए, 108 जो आपने लिखा है उसके छोटे छोटे बॉल्स बनाइए, एकदम छोटे छोटे बॉल्स। फिर आपको आटा बनाना है, जैसे हम रोटी के लिए आटा गूंथते हैं वैसे ही आपको आटा बनाना है। आटे की भी जो है छोटी छोटी गोलियां बना लीजिए। फिर ये जो पेपर की गोलियां है उसको आटे की जो गोलियां है उसके अंदर भर दीजिए, एक एक करके भरिए, मतलब 108 छोटे छोटे बॉल्स हो जाएंगे। तो ये REMEDY आपको सिर्फ संडे के दिन करनी है। संडे मॉर्निंग में आप कहीं भी तालाब पे या फिर लेक या फिर वेल, कुआं जिसको बोलते हैं वेल, वहाँ पे चले जाइए, या पे या फिर फ्लोइंग वाटर जहाँ पे मछलियाँ हो, तो वो छोटे छोटे जो बॉल्स है उसको आप राम राम बोलते हुए एक एक करके 108 बार उसको पानी में डाल दीजिए। तो स्वाभाविक मछली उसको खाने के लिए आएगी और खा जाएगी। मछली को कुछ परिणाम नहीं होगा, उसका दुष्परिणाम नहीं होगा, क्योंकि पेपर की छोटी छोटी गोलियां गोलियां जो है, पेपर जो है वो घुल जाता है। वो हम भी अगर पेपर खाएंगे तो एक्चुअली वो घुल जाएगा पेट के अंदर जाके, तो उनको मछलियों को कुछ हानि नहीं होगी। पर आपको जो है चार संडेज लगातार आप अगर करते हो, फोर संडेज, ओनली संडेज, बाकी कोई दिन नहीं करना है, सिर्फ संडे के दिन आपको ये करना है। आप देखेंगे आपका जो लाइफ में PROSPERITY है वो चालू हो जाएगा।
आपके लाइफ में PROSPERITY आ जाएगी। ये सब REMEDIES मेरी जो है पूरी ट्राइड एंड टेस्टेड REMEDIES होती है। बहुत लोगों को इसका ऑलरेडी रिज़ल्ट आ चुका है। मैंने खुद ने ये REMEDY की हुई है, तो ये मेरे से जांची परखी हुई REMEDY है। तो इसको आप कीजिए ही कीजिए। अगर आपके लाइफ में आपको PROSPERITY, PROMOTION ये सब चीज़ चाहिए तो, वरना मेहनत तो सब लोग कर रहे हैं, पर जीवन में लक फैक्टर अगर लाना है तो ये REMEDY अवश्य कीजिए। तो अवश्य माँ अम्बे आप पे कृपा बरसाएगी और आप लाइफ में उन्नति करेंगे। तो वैसे ही छोटी-छोटी REMEDIES डेली मैं लाता रहूँगा, क्योंकि DIWALI का पर्व आ रहा है तो बहुत सारी REMEDIES आपको देनी है। इस तरह से छोटी-छोटी REMEDIES पर बहुत ही कारगर REMEDIES है, ये कीजिए और आपके लाइफ को उन्नति के तरफ ले जाइए। AMIT HARSHAD MEHTA का प्रणाम।